नमश्कार मैं हूं दॉक्टर मिली सिंगल मेडिकल उन्कॉलिजिस्ट अपोलो हॉस्प्रोजिस न्यु डेली और नॉइटा से आज हम बात कर रहे हैं यानि क्या ओरतों में स्वीटेंड बेवरेज़ यानि मीठी चीजे खाने से या मीठी ड्रिंक्स लेने से लिवर कैंसर और लिवर सिरोसिस हो सकता है या नहीं हो सकता है इसके उपर एक Harvard University ने कुछ दिनों पहले एक study पब्रिश करी थी जो कि एक observational study observational study का मतलब यह होता है कि हम इसमें direct link नहीं निका सकते एसी studies के अंदर एक बड़ी problem होती है वो है recall bias यानि कि आपको क्या याद आता है कि आप कितनी बार sweetened यानि शुगरी ड्रिंक्स ले रहे थे या नहीं ले रहे थे और हमेशा इसमें positive recall bias का phenomenon होता है 6.8% chance higher था liver cirrhosis, liver की बिमारिया होने इसका एक और direct link भी था जैसे की मुटापा जो लोग sugary drinks जादा लेते हैं वो जनरली मूटे होते हैं और ऐसे मूटे लोगों में liver cirrhosis होने का risk जादा होता है इसको हम बोलते हैं NASH यानि non-alcoholic steatohepatitis NASH यानि obesity induced liver cirrhosis एक अपने आप में अलग बिमारी है और जो की जाहिर बात है ऐसे लोगों में sugary drinks लेने का यानि की sweetened beverages लेने का की chances भी जादा होंगे तो ये link बनाना बहुत मुश्किल है कि क्या सिरफ sugar जादा लेने से cancer हुआ या फिर मुटापे की विज़े से cancer हुआ ये link बनाना बहुत मुश्किल है और इस link को वकाइदा बताना भी बहुत मुश्किल है अगर हम इस study के तहह में जाए तो इसके जो primary author थे उनकी बात को अगर हम सुनें और पढ़ें उस article के अंदर उसमें उनने साफ साफ तरीके से बात लिखी है कि इसमें direct link established नहीं किया जा सकता यानि कि अगर हम लोगों में ये खौफ पैदा कर देंगे कि शुगरी drink लेने से ही cancer हो जाएगा तो ये अपने आप में गलत बात है येस इसमें कोई दोराय नहीं है कि अगर आप कुछ भी मीठा खाना चाते हैं या मीठा पीना चाते हैं आप जरूर पिए लेकिन अपने body mass index को maintain रखे क्योंकि 25 से नीचे होना चाहिए मुटापा ना आने दे और regular exercises करें अगर आप regular exercise कर रहे हैं मुटापा नहीं आने दे रहे हैं तो आप बेशक मीठी चीजे खा भी सकते हैं पी भी सकते हैं पजा भी सकते हैं और एक अच्छी जिन्दगी भी जी सकते हैं धन्यवाद